Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग टेस्ट नंबर 36 कवर करने वाले हैं। ओके, सो जो कि ये सारे ही क्वेश्चंस जो हैं UPPCS and RO/ARO के प्रीलिम्स एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो सारे ही टेस्ट लगा लीजिएगा, बाकी के 35 टेस्ट भी डल चुके हैं। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। किगाली समझौता कब हुआ था? Your options are 2015, 2016, 2017 and 2018। तो ये जो समझौता हुआ था ये हुआ था 2016 में। Option number B is correct. October 2016 में रवांडा के किगाली में 197 कंट्रीज़ ने हाइड्रोफ्लोरोकार्बन श्रेणी के ग्रीन हाउस गैस समूह की प्रबल गैसों को रोकने के लिए ये जो है समझौता किया था। इसमें शताब्दी के अंत तक विश्व के तापमान में 0.5 डिग्री सेल्सियस की कमी लाने का लक्ष्य जो है रखा गया है। क्वेश्चन हमेशा ऐसे ही बनते हैं कि कितनी कमी लाने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है, कब तक के लिए ये लक्ष्य रखा गया है, कितनी कंट्रीज़ ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, तो ऐसी चीज़ों को याद रखा करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, कुछ युग्म दिए गए हैं, यानी कि कुछ पेयर्स हैं, आश्रय स्थल और पशु पक्षी जो वहाँ के प्रसिद्ध हैं, तो दोनों रो दिए गई हैं, इनमें से हमें बताना है कि इनकरेक्ट पेयर कौन सा है, राइट। फर्स्ट है भितरकनिका जो कि कछुआ के लिए प्रसिद्ध है, दूसरा है केवलादेव सफ़ेद बाघ, सेकंड, सॉरी थर्ड है दाचीगाम हंगुल मृग एंड डी है पेरियार जो कि हाथी के लिए प्रसिद्ध है। हमें बताना है इनकरेक्ट कौन सा है, ठीक है। तो इसमें से जो इनकरेक्ट है वो है आपका दाच सॉरी सॉरी दाचीगाम, दाचीगाम नहीं, केवलादेव जो है ये आपका इनकरेक्ट है, क्योंकि ये साइबेरियन के लिए जो है माना जाता है, ये फेमस है साइबेरियन के लिए। बी जो है यहाँ पर इनकरेक्ट होना चाहिए, साइबेरियन क्रेन का आश्रय स्थल है। सफ़ेद बाघ हेतु ओडिशा के नंदनकानन अभयारण्य को जाना जाता है, जबकि बात करें केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान की जो कि साइबेरियन क्रेन का आश्रय स्थल है, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ आपको पता चल चुकी हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, वर्तमान में भारत में कुल कितने जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं, ठीक है। ऑप्शंस दे रखे हैं यहाँ पर 12, 15, 18 और 21। सभी को पता है इसके बारे में, तो 18 ही है। Option number C is correct. Bharat में कुल 18 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं, कौन से कौन से हैं ये वीडियो एक स्पेशल टॉपिक में डल चुकी है, सो प्लीज़ आप उसे देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में से कौन सी गैस मनुष्य को प्रत्यक्ष प्रभावित नहीं करती है, यानी कि डायरेक्टली वो उसको कोई इफेक्ट नहीं करती है, इनडायरेक्ट वे में कर सकती है। Your options are carbon monoxide, carbon, carbon dioxide and methane and sulphur dioxide. So that is methane, जो कि डायरेक्ट इफेक्ट नहीं करती है। Option number C is correct. ठीक है, मीथेन गैस ग्रीन हाउस प्रभाव में जिम्मेदार है, यह मनुष्य को प्रत्यक्ष प्रभावित नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करेंगे। अम्ल वर्षा के संदर्भ में यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं, दो ही कथन दिए गए हैं, हमें विचार करना है और उसके बाद बताना है कि सही है या नहीं, कोड के माध्यम से सही उत्तर चुनना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है, अम्ल वर्षा के कारण भवन तथा मूर्तियों का गलना स्टोन लेप्रोसी कहलाता है। सेकंड स्टेटमेंट है, अम्ल वर्षा के जल का पीएच मान 4.2 से कम होता है। ओके, ऑप्शंस हमेशा की तरह वही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। हमें बताना है कौन सा सही है इसमें से। सो देखिए दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं, कोई इनमें कमी नहीं है, दोनों ही स्टेटमेंट को आप वापस से पढ़ सकते हो। आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, option number C is correct. अम्ल वर्षा के संदर्भ में उपरोक्त दोनों कथन बिल्कुल सही हैं। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करेंगे। कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क उत्तराखंड के कितने जिलों में फैला हुआ है? ऑप्शंस हैं 1, 2, 3 और 4। <clears throat> ठीक है, तो जो कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क है, सबसे पहले तो यही जान लीजिए ये कहाँ पर है, उत्तराखंड में, हालांकि सभी को पता होगा, बहुत ही इजी सी चीज़ है ये तो। आ, कितने जिलों में फैला हुआ है, तो वो 2 जिलों में फैला हुआ है। Option number B is correct. Corbett राष्ट्रीय पार्क 2 जिलों में फैला हुआ है। पार्क का एक प्रमुख हिस्सा 312.86 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पौड़ी गढ़वाल जिले में और शेष हिस्सा जो है यानी कि 208.14 वर्ग किलोमीटर नैनीताल जिले में आता है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 7 की। चिनाब नदी निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम से बनती है, यानी कि ये किन दो नदियों के मिलने से बनती है? ऑप्शंस हैं लहरी व सतना, द्रोणा व भीमा, चंद्र व भागा एंड वन गंगा और चंद्रभागा। बता दीजिए कि कौन सी वो दो नदियां हैं जिनके मिलने से चिनाब नदी का, आ, जो है निर्माण होता है या फिर वह नदी बनती है, कुछ भी कह सकते हैं आप। तो देखिए वो दोनों नदियां हैं चंद्र और Bhaga. Option number C should be correct. Let's see, yes, C is the answer of this question. Chenab नदी हिमाचल प्रदेश के लाहौल एवं स्पीति जिले के तांडी में कीलोंग के दक्षिण पश्चिम से 8 किलोमीटर दूर दो नदियों जिनके नाम हैं चंद्र एवं भागा के संगम से बनती हैं। बात करेंगे आठवें क्वेश्चन की 14 अप्रैल 2021 को बाबा साहेब अंबेडकर की कौन सी वीं जयंती मनाई जा रही है, यानी कि कौन से नंबर की जयंती है? योर ऑप्शंस आर 120वीं या फिर 130वीं, 140वीं एंड 150वीं। तो देखिए बाबा साहेब अंबेडकर की 14 अप्रैल 2021 को एक सौ बी, एक सौ तीसवीं, सॉरी, एक सौ तीसवीं जयंती जो है मनाई जाएगी। Option number B is correct. 14 अप्रैल 2021 को बाबा साहेब अंबेडकर की 130वीं जयंती मनाई जाएगी। बाबा साहेब अंबेडकर का जन्म हुआ था 14 अप्रैल 1891 को और कहाँ पर हुआ था? मध्य प्रदेश में। सो नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके कूट के माध्यम से सही उत्तर चुनिए। फर्स्ट स्टेटमेंट है, रासायनिक रूप से हार्मोन मुख्यतः स्टी-, स्टीरॉइड्स या प्रोटीन्स या फिर प्रोटीन से उत्पन्न पदार्थ होते हैं। सेकंड स्टेटमेंट है, रुधिर प्रत्येक हार्मोन का पूरे शरीर में संवहन करता है। हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। ऑप्शंस हमेशा की तरह आपकी वही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। So the answer of this question is C because both are correct, right? So option number C is correct, एक और दो दोनों ही सही हैं। हार्मोन के संदर्भ में दोनों कथन बिल्कुल सही हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है? इनकरेक्ट ऑप्शन यहाँ पर पूछा गया है। क्रोमोसोम न्यूक्लियोप्रोटीन प्रोटीन के बने होते हैं। सेकंड ऑप्शन है, आर्थर कोर्नबर्ग ने डीएनए को अंतःपात्र में, अ, बनाया था। एंड ऑप्शन नंबर सी है, जीनोम के अध्ययन को जीनोमिक्स कहा जाता है। Option number D, Gregor Mendel ने प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जेनेटिक कोड का संश्लेषण किया था। ओके, तो हमें इनकरेक्ट बताना है। ग्रेगर मेंडल ने प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जेनेटिक कोड का संश्लेषण किया था, जी नहीं, उन्होंने नहीं किया था, ये हरगोविंद नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने किया था। तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा, आंसर हमारा डी ही हो जाएगा बिकॉज वहाँ पर इनकरेक्ट ही पूछा गया है। हरगोविंद खुराना था उनका पूरा नाम, जिन्होंने प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जेनेटिक कोड का संश्लेषण किया था। बाकी के जो ऑप्शंस हैं बिल्कुल करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करेंगे, अंकुरित बीजों में पाई जाने वाली शर्करा है। Your options are maltose, sucrose, lactose and glucose. So, uh, हमें बताना है अंकुरित बीजों में पाई जाने वाली शर्करा कौन सी है इसमें से, तो वो है आपकी maltose. Option number A is correct. ठीक है, माल्टोज अंकुरित बीजों में पाई जाने वाली एक शर्करा है। नेक्स्ट यहाँ पर स्टेटमेंट एंड रीज़न वाला क्वेश्चन आया है काफ़ी टाइम बाद, सो देखते हैं इसको। यहाँ पर कथन दे रखा है, यानी कि ए जो कथन है, गाय का दूध हल्का पीला रंग का होता है क्योंकि गाय के दूध में कैरोटीन पाया जाता है। हमें बताना है, ऑप्शंस आपको याद रहने चाहिए ऐसे क्वेश्चंस के, क्योंकि इनके सेम ही ऑप्शंस हमेशा बनते हैं। ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। And option number C is A सही है परंतु आर गलत है, एंड डी ए गलत है परंतु आर सही है। क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें बिल्कुल सही हैं और स्पष्टीकरण भी बिल्कुल सही है। देखिए गाय का दूध हल्का पीला दिखाई देता है अगर आपने देखा हो तो, एंड रीज़न होता है क्योंकि इसमें कैरोटीन पाया जाता है। This is the reason behind that. So answer यहाँ पर हमारा ए हो जाएगा, option number A is correct. गाय के दूध में कैरोटीन पाया जाता है जो गाय के दूध को हल्का पीला रंग प्रदान कर देता है। ठीक है, सो अतः विकल्प ए यहाँ पर सही है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की, शरीर के अंग, शरीर के अन्य अंगों की तुलना में किसको ऑक्सीजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है? योर ऑप्शंस आर हृदय, वृक्क, मस्तिष्क या फिर आंत। किसको ज़्यादा ऑक्सीजन की नीड होती है? दैट इज़ मस्तिष्क। Option number C is correct. शरीर के अन्य अंगों की तुलना में बात करें मस्तिष्क की तो उसको ज़्यादा ऑक्सीजन की नीड होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है, सो क्रेब्स चक्र कहाँ संपन्न होता है? ऑप्शंस हैं राइबोसोम में, माइटोकॉन्ड्रिया में, लाइसोसोम में या फिर केंद्रक में। ठीक है, तो देखिए जो क्रेब्स चक्र होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। Option number B should be correct. यहाँ पर आंसर मिस हो गया है टाइप करना, देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन में दे रखा होगा। कोशिकीय श्वसन में अधिकतम एटीपी यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट ट्राइफॉस्फेट अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद क्रेब्स चक्र है। यह चक्र माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। इस चक्र की खोज हैंस क्रेब्स ने की थी। नाम से ही वैसे तो पता चल रहा है, लेकिन प्लीज़ इस फैक्ट को भी याद रखना, क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। सो, कथन दिए गए हैं, कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करना है। इस क्वेश्चन में हमको first statement is Down syndrome एक आनुवंशिक विकार है जो कि मनुष्यों में गुणसूत्र की संख्या में परिवर्तन के कारण होता है। सेकंड स्टेटमेंट है थैलेसीमिया के रोगी के शरीर में अत्यधिक रक्त अरक्तता उत्पन्न हो जाती है। केवल एक गलत है, केवल दो गलत है, एक और दो दोनों गलत हैं, या फिर एक और दो दोनों सही है, मीन्स टू से कि ना तो एक गलत है और ना ही दो गलत है, इस तरीके से ऑप्शन देना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, हम देख लेते हैं कि, अ, जो है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है या फिर नहीं है। देखिए एक्चुअली ये दोनों स्टेटमेंट ना बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब क्योंकि ये दोनों करेक्ट हैं इसलिए आंसर हमारा क्या हो जाएगा, D, option number D is correct. उपरोक्त दोनों कथन बिल्कुल सही है, आप दोबारा से स्टेटमेंट को पढ़ सकते हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। हमेशा की तरह हमें यहाँ पर इनकरेक्ट पेयर को आ, बताना है कि कौन सा है इनकरेक्ट। रोग दे रखे हैं और उनके कारण दे रखे हैं, किसके कारण ये रोग होता है। फर्स्ट है कुष्ठ रोग जो कि विषाणु के कारण होता है। सेकंड है डिप्थीरिया रोग जो कि जीवाणु के कारण होता है। एंड सी है हेपेटाइटिस रोग जो कि विषाणु के कारण होता है। देखिए ये जीवाणु विषाणु यहाँ दे रखा है लेकिन इनके नाम अलग-अलग होते हैं, ठीक है, कौन से जीवाणु के कारण होता है, कौन से विषाणु, इस तरीके से। डी है वर्णांधता जो कि वंशानुगत रोग है। इनकरेक्ट कौन सा है ये आपको बताना है यहाँ पर। तो देखिए इनकरेक्ट इसमें है आपका कुष्ठ रोग, क्योंकि कुष्ठ रोग एक जीवाणु के कारण फैलता है। मुझे उस जीवाणु का नाम, I am confuse in that, but ये आंसर यहाँ पर ए होगा क्योंकि ये जीवाणु के कारण फैलता है और उस जीवाणु का नाम है माइकोबैक्टीरियम लेप्री, ठीक है, ये उस जीवाणु का नाम है, दे रखा है यहाँ पर, याद रखना, काफ़ी लंबा सा नाम है। कुष्ठ रोग एक संचारशील रोग है जो कि इस माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु से फैलता है। अन्य जो युग्म है वो बिल्कुल सही है। देखिए बाकी के युग्मों को भी याद रखा करिए क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर इसी को इनकरेक्ट बताएगा, राइट, बाकी को भी इनकरेक्ट बता सकता है, तो प्लीज़ इन चीज़ों को क्लियर रखा करिए। क्वेश्चन नंबर 17 की बात करेंगे, मेटाकार्पल्स नामक अस्थियाँ कहाँ स्थित होती हैं? योर ऑप्शंस आर सिर में, पैर में, हाथ में या फिर कंधे में। अस्थियों का नाम एक बार फिर से पढ़ लीजिए, उनका नाम है मेटाकार्पल्स। ये अस्थियाँ कहाँ पर स्थित होती हैं? तो देखिए ये होती हैं आपकी हाथ में। Option number C is correct. प्रत्येक कलाई में छोटी-छोटी 8 अस्थियां पाई जाती हैं जिन्हें कार्पल्स कहते हैं। इसके आगे प्रत्येक पंजे में 5 लंबी अस्थियां पाई जाती हैं जिन्हें मेटाकार्पल्स कहते हैं। ओके, सो सी यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 को देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके कोड के माध्यम से सही उत्तर का चयन कीजिए। फर्स्ट स्टेटमेंट है प्लाज्मा रक्त का 72-72% भाग होता है, यानी कि रक्त में प्लाज्मा का कितना पार्ट होता है। सेकंड है रुधिर कणिकाएं जो होती हैं वो रक्त में कितना पार्टिसिपेट करती हैं, 20 टू 25%। तो देख लेते हैं क्या पूछा गया है इसमें, सही उत्तर का चयन करना है कूट के माध्यम से। आंसर नहीं देखने पाए, ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा सा है। केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, या फिर ना तो एक और ना ही दो। वापस से आपको स्टेटमेंट पर ले चल सक लेते हैं ताकि आप दोबारा से इनको पढ़ पाएँ, ठीक है।
देखिए, होता कुछ ऐसा है कि जो प्लाज्मा का भाग होता है रक्त में वो 55% समथिंग होता है, 55 टू 60% मान लीजिए, ठीक है। और अगर बात करें यहाँ पर किसकी, रुधिर कणिकाओं की, तो इनका पार्ट होता है 40 टू 45%, ठीक है। तो भैया इस हिसाब से तो दोनों का बिल्कुल लेना देना ही नहीं है, है ना, कहीं आसपास भी नहीं भटक रहा है वो, जो यहाँ पर ये रेशियो दिया गया है तो ये आसपास भी नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं गलत हैं, है ना। तो आंसर यहाँ पर होना चाहिए ना तो एक ना ही दो। देख लेते हैं एक बार फटाफट से। हाँ जी बिल्कुल डी जो है यहाँ पर आंसर हो जाएगा, क्योंकि ना तो एक और ना ही दो। प्लाज्मा हल्के पीले रंग का तरल होता है तथा यह रक्त का 55 टू 60% भाग होता है और रुधिर कणिकाओं का इसमें 40 टू 45% भाग होता है, ठीक है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 की, यकृत के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? इनकरेक्ट ऑप्शन यहाँ पर पूछा गया है। अगर आपने यकृत को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ रखा है बायोलॉजी में तो आप यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से आंसर कर पाएंगे। फर्स्ट ऑप्शन है इसमें पित्ताशय स्थित होता है, सेकंड ऑप्शन है इसमें हेपरिन का निर्माण होता है, थर्ड ऑप्शन है यकृत में विटामिन सी संचित रहता है and the last option is इसका भार लगभग 1.5 किलोग्राम होता है। देखिए इनकरेक्ट पूछा गया है ना, तो जो यकृत होता है इसमें विटामिन सी तो संचित नहीं रहता है, ए भी रहता है और कहीं ना कहीं डी भी रहता है, बट सी का इसमें कोई पार्ट नहीं होता है, तो ये इनकरेक्ट है, इसलिए आंसर सी हो जाएगा। यकृत में विटामिन ए, विटामिन डी, लोहा व तांबा संचित रहता है, न कि विटामिन सी, ठीक है, इसलिए बाकी के ऑप्शंस करेक्ट हैं बट जो सी है वो इनकरेक्ट है। निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? जीवाश्मों का अध्ययन, यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों की स्टडी के बारे में बात की गई है, उस स्टडी को एक पर्टिकुलर नेम दिया जाता है। फॉर एग्जांपल रुधिर रोगों का अध्ययन, इसको हर्पेटोलॉजी बोला जाता है। पेशियों का अध्ययन, इसको मायोलॉजी बोला जाता है। ऊतकों का अध्ययन, इसको हिस्टोलॉजी बोला जाता है। जीवाश्म का अध्ययन, इसको पेलियंटोलॉजी बोला जाता है। अभी मैंने आपको ये नहीं बताया कि बोला जाता ही है या नहीं, क्योंकि अभी यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा गया है ना, तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है। So which is incorrect from these options. So देखिए, जो आपका रुधिर वाला होता है ना, यानी कि जो रुधिर रोगों की जो स्टडी होती है उसको हर्पेटोलॉजी नहीं बोलते बोलते हैं, उसको बोलते हैं हीमेटोलॉजी। ओके, उसको बोला जाता है, एक सेकेंड, हीमेटोलॉजी, ठीक है। कई बार कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको पढ़ने में, बोलने में और लिखने में काफ़ी अंतर आ जाता है, तो आप देख लीजिएगा इसको। कोशिश की है मैंने अच्छे से लिखने की, हीमेटोलॉजी। ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बी। ओके, रुधिर एवं रुधिर रोगों का जो अध्ययन होता है उसको हीमेटोलॉजी कहलाता है, जबकि हर्पेटोलॉजी उभयचरों एवं सरीसृपों के अध्ययन को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा मंडल कौन सा है? कितने हैं उत्तर प्रदेश में मंडल, ये तो पता होना चाहिए ना, ठीक है। तो आ, सबसे छोटा मंडल आगरा है, बरेली है, अलीगढ़ है या फिर सहारनपुर है। सबसे छोटा मंडल सहारनपुर ही है। Option number D should be correct. So Uttar Pradesh में मंडलों की संख्या 18 है। सबसे बड़े मंडल कानपुर और लखनऊ हैं, जबकि सबसे छोटा मंडल जो है वो आपका सहारनपुर है। याद रखना सबसे बड़े मंडल कौन से हैं, ठीक है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 22 की। उत्तर प्रदेश की राजधानी के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है? जैसा कि आप सभी को पता है कि राजधानी यूपी की बदलती रही है। सो कब कब कौन सी कौन सी राजधानी घोषित हुई है और वो आपको बताना है। इसमें से एक इनकरेक्ट है, अगर आपको याद होंगे चारों टाइम, जो कि अभी लखनऊ जो है वो आ, मतलब ये सारी जो है याद रहेंगी आपको, तो आप बता सकते हो कि इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है। आगरा 1836 में उत्तर प्रदेश की राजधानी घोषित की गई थी, इलाहाबाद 1858 में और लखनऊ आंशिक रूप से 1921 में एंड पूर्णतः इसको 1947 में यूपी का जो कैपिटल है घोषित कर दिया गया था। So which is incorrect about capital of UP, बता दीजिए फटाफट से। देखिए भाई नहीं, ऐसा है ही नहीं है, क्योंकि लखनऊ को पूर्णतः राजधानी 1935 में ही बना दिया गया था, not in 1947। That's why this is incorrect. So answer यहाँ पर डी होना चाहिए, है डी। उत्तर प्रदेश की राजधानी पूर्ण रूप से लखनऊ 1935 में बनी थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के संदर्भ में यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं, हमें बताना है कि सही कौन सा है। सही ही बताना है ना, देख लेते हैं बाद में सही कौन सा, सही बताना है या गलत। पहली बार देविका रानी को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के बारे में बात हो रही है। और दूसरा है यहाँ पर स्टेटमेंट, अमिताभ बच्चन को 2018 के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तीसरा है अमिताभ सॉरी अभिनेता रजनीकांत को वर्ष 2019 के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, सो नेक्स्ट है यहाँ पर वन एंड टू सही है, टू एंड थ्री सही है, वन एंड थ्री सही है या फिर वन टू थ्री तीनों ही सही है। फटाफट से बता दीजिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। नहीं बताया तो मैं बता देती हूँ, डी आंसर होगा क्योंकि ये तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के बारे में।
यही है ना नाम, कुछ गलत तो नहीं बोल दिया, नहीं। सो बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 24 की। हाल ही में कहाँ भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त युद्धाभ्यास जिसका नाम है वज्र प्रहार टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन का आयोजन किया गया है? Your options are Himachal Pradesh, Uttarakhand, Arunachal Pradesh and Manipur. देखिए लेटेस्ट है, याद होना चाहिए, है ना, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। सो, इसका आयोजन किया गया है हिमाचल प्रदेश में। Option number A is correct. हाल ही में भारत और अमेरिका के विशेष बलों द्वारा हिमाचल प्रदेश में संयुक्त युद्धाभ्यास वज्र प्रहार 2021 का आयोजन किया गया है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर लास्ट यानी कि 25। आंसर तो दिख ही गया है, तो बाद में तो आपकी लॉटरी लग गई, कोई बात नहीं। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना के समय उसका मुख्यालय कहाँ स्थित था? वैसे तो इजी सा ही क्वेश्चन है, लेकिन जिनके लिए टफ है उनकी लॉटरी लग चुकी है, ठीक है, कोई बात नहीं। सो ऑप्शंस दे रखे हैं Chennai, Delhi, Mumbai and Kolkata. Actually Kolkata में था, option number D is correct, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। प्रारंभ में रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय जो था वो कोलकाता में स्थापित किया गया था, जिसे बाद में यानी कि 1937 में स्थायी रूप से मुंबई, मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया। प्रेजेंट गवर्नर इसके शक्तिकांत दास हैं। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया इसको माना जाता है क्योंकि ये है, ठीक है। सो ये इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है मैं यहाँ पर मेंशन करूँगी, 1934 का एक्ट था, ये चीज़ याद रखना। मोस्ट ऑफ द टाइम लोग इसको एक्ट भी 35 समझ लेते हैं और इसकी स्थापना भी 35 में ही समझ लेते हैं, तो डिफरेंस है इसमें थोड़ा सा, इन दोनों चीज़ों को याद रखना। सो, ठीक है, स्थानांतरित कब किया गया था ये वाला फैक्ट भी याद रखना, 1937 है। क्वेश्चंस 25 यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं आपके, और ठीक है बाकी के सारे जो टेस्ट हैं वो भी लगा लीजिएगा। So thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।